नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ज्ञान गंगा में। आज हम आपको नवरात्रि के पावन पर्व में माता शैलपुत्री के पूजन की विधि बताने जा रहे हैं। माता शैलपुत्री की पूजा नवरात्रि के पहले दिन की जाती है। पर्वतराज हिमालय की पुत्री होने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। शैलपुत्री पूर्व जन्म में प्रजापति दक्ष की पुत्री देवी सती थी, जिनका विवाह भगवान शंकर के साथ हुआ था। माता शैलपुत्री को पार्वती के नाम से भी जाना जाता है। माता शैलपुत्री की सवारी वृषभ है। इनकी दाएं भुजा में त्रिशूल व बाएं भुजा में कमल सुशोभित है। माता शैलपुत्री की पूजा करने वाले व्यक्ति को अपार शक्ति प्राप्त होती है। पहले दिन की पूजा आरंभ करने से पहले साधक स्नान करके पवित्र होकर सर्वप्रथम माता की मूर्ति व कलश की स्थापना करे। फिर शुद्ध आसन पर बैठे, साथ में शुद्ध जल, पूजन सामग्री व श्री दुर्गा सप्तशती की पुस्तक रखे। माता के मस्तक पर चंदन अथवा रोली का तिलक करें। माता शैलपुत्री को गुलाबी रंग अति प्रिय है, इसलिए माता की पूजा करते समय गुलाबी रंग के पुष्प व वस्त्र का प्रयोग करें। नित्य श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। श्री दुर्गा सप्तशती के तेरह अध्याय हैं। सप्तशती के पाठ से पहले सर्वप्रथम देवी कवच, कीलक व अर्गला स्तोत्र का पाठ करें और सप्तशती के पाठ के अंत में क्षमा प्रार्थना अवश्य करें। माता शैलपुत्री की पूजा करते समय इस मंत्र का जाप करना चाहिए, या देवी सर्वभूतेषु शैलपुत्री रूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ओम शं शैलपुत्री देव्याः नमः। vaastushastra के अनुसार माता शैलपुत्री चंद्रमा ग्रह को नियंत्रित करती हैं। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में चंद्रमा दोष हो तो उस व्यक्ति को नवरात्रि में माता शैलपुत्री की पूजा व अर्चना श्रद्धाभाव से करनी चाहिए। देवी के दूसरे स्वरूप matabrahmcharini की पूजन विधि की जानकारी के लिए जुड़िए हमारी अगली वीडियो से। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।